अभी ये जंग के दाग है जो कि कपड़ा भिगो के रखने से होते हैं। तो ये स्ट्रेकर स्ट्रोकर स्टेन रिमूवर है। किसी पिन से खोल दीजिए उसके नोक को इसी से, और बाद में क्या करना है, कपड़ा गीला करके निचोड़ के लेना है और सिर्फ ड्रॉप ड्रॉप डाल देना है। जहाँ जहाँ दाग लगे वाले हैं वहाँ पे इनके ड्रॉप डाल देना है। तो ये ऑटोमेटिकली निकल जाता है, इसको रबिंग करने की भी कोई ज़रूरत नहीं होती। इस पे जो डाल दिया है तो ये निकल गया है। अगर किसी का नहीं जाता है तो उस पर डबल डाल देने का और वेट करने का है। सिर्फ एक मिनट में निकल जाता है। जहाँ जहाँ जंग के दाग थे वो पूरे निकल गए हैं। डालते ही निकल जाता है, जैसे ही डालोगे सेकंडों में निकल जाता है। कुछ दाग हो सकता है कि थोड़ा टाइम ले लेंगे, मगर कोई दिक्कत नहीं, मगर वो भी निकल जाएंगे। जैसे कि अभी ये दाग है, ये पूरे जंग के ही दाग है। कपड़ा गीला किया है और इस पे डाल देना है। आप देखेंगे कि जैसे ही हम डालते हैं तो वो निकल जाता है। देख लीजिए, ये इसी तरह से यहाँ का भी निकल गया। जिसे कि जिसे भी दाग को हम टारगेट करेंगे तो वो दाग एक मिनट के अंदर निकल जाता है। ये देख लीजिए, अभी इस दाग को टारगेट करेंगे। ठीक, आपको भी यही करना है कि कपड़ा गीला करना है, निचोड़ के लेना है और स्ट्रोकर स्टेन रिमूवर का ड्रॉप करना है और कुछ मिनटों सेकंडों में निकल जाता है। अगर इस जगह पे कोई रिएक्शन आती है, मान लीजिए कपड़ा पीला पीला सा पड़ जाता है, वहाँ पे जनरल जो कपड़े का साबुन होता है वो लगा देने का, बस, और वॉश कर देने का, निकल जाएगा। पहले को जिसको हमने लगाया वो निकल गया। अभी दूसरे दाग को टारगेट करते हैं। दूसरे दाग को टारगेट करते हैं तो फिर वो सेकंडों में निकल गया। ये देख सकते हैं। और दाग निकलने के बाद में जनरली आपको इसको वॉश करके देना है। अगर बहुत सेंसिटिव कपड़ा है, जैसे कि कोई स्ट्रेचेबल कपड़ा होता है, पहले तो काम क्या करना है, ये केमिकल अपने कपड़े को सूट होता है क्या, ये देखना है। तो उसमें क्या करते हैं कि जो कपड़ा है वो गीला करते हैं और एक कोने पे इनके कुछ ड्रॉप डाल देते हैं और देखते हैं, वेट करते हैं, एक कोने पे ड्रॉप डाल के वेट करते हैं कि ये कपड़ा यहाँ से फटता तो नहीं, यहाँ कलर को कोई साइड इफ़ेक्ट तो नहीं होता। अगर हम देख लेते हैं कि कपड़े को भी कुछ प्रॉब्लम नहीं, कलर को भी कुछ प्रॉब्लम नहीं, तो फिर हम क्या करते हैं, एक दाग निकाल के देखते हैं। फिर दाग भी निकल गया, कपड़े को भी कुछ प्रॉब्लम नहीं, तो फिर क्या करते हैं, फिर इसी तरह से पूरे दाग निकाल लेते हैं और कपड़े को वॉश करके ले लेते हैं। तो ठीक इसी तरह से आपको लाइव दिखाया, जैसे ही टारगेट करते हैं निकल जाता है और बाद में यूज़ करना है। कपड़ा गीला करना है, निचोड़ना है, उसके ऊपर जहाँ जहाँ दिखता है वहाँ वहाँ ड्रॉप कर देना है, कुछ सेकंड वेट करना है और दाग निकल जाता है। और दाग निकल जाने के बाद में उसको वॉश कर देना है। ये दाग निकल गया। स्ट्रेचेबल कपड़ा हो, कोई सेंसिटिव कपड़ा हो, पहले चेक कर लीजिए, फिर एक दाग निकाल के देख लीजिए, फिर उसी तरह से दाग निकाल लीजिए और फिर उसको वॉश कर दीजिए। और कपड़े पे अगर कुछ पीलापन कुछ हो जाता है तो उसको कपड़े का जो साबुन होता है वो लगा के वॉश कर दीजिए, वो बराबर हो जाएगा।